हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त प्रीति आपके साथ। आज हम बनाएंगे एकदम ठंडा ठंडा creamy creamy market style badam milk shake. आइए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर लगभग 10 से 12 बादाम लिए। इसे एक घंटे पहले मैंने गुनगुने पानी में भिगो कर रख दिया था। बादाम के हम अब छिलके निकाल लेंगे। बादाम के मैंने छिलके निकाल लिए, अब इसे हम साइड में रख देंगे। अब मैंने यहाँ पर लिया है आधा लीटर फुल क्रीम दूध। बादाम मिल्क शेक को और भी क्रीमी और टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम डाल रहे हैं दो टेबल स्पून दूध पाउडर। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। दूध पाउडर हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें से हम थोड़ा सा ठंडा दूध अलग के कटोरी में निकाल लेते हैं, लगभग तीन से चार टेबल स्पून। अब मैंने दूध को गैस पर रखा है। इसे हम धीमी आंच पर अच्छे से एक से दो उबाल आने तक पकाएंगे। दूध हमारा उबल रहा है जब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक लिया है मिक्सर का पॉट। इसमें हम डालेंगे हमारी छिलके निकली हुई बादाम। साथ ही मैंने यहाँ पर कुछ रेशे दूध में भिगो कर रखे थे, वो भी डाल देंगे। आप केसर नहीं चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह पर आप फूड कलर का यूज़ भी कर सकते हैं। तीन से चार टेबल स्पून या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शक्कर, दो इलायची के छिलके निकालिए वो भी डाल देंगे। साथ ही इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून ताज़ी दूध की मलाई। सभी को हम मिक्सर में अच्छे से पीस कर एकदम इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट हमारा बनकर तैयार है। इधर दूध में भी अच्छे से उबाल आ गया है। लगभग 10 मिनट मैंने दूध को धीमी आंच पर उबाल लिया है। थोड़ा सा दूध हमारा गाढ़ा हो गया है। इसमें हम बादाम के पेस्ट को डालेंगे। बादाम का पेस्ट डालने के बाद हम दूध को धीमी आंच पर थोड़ा सा और पकाएंगे। दूध को उबालते हुए लगभग मुझे 10 मिनट हो चुके हैं। हमारा जो बादाम मिल्क शेक है वो एकदम मार्केट जैसा थिक हो जाए, इसके लिए हम इसमें डालेंगे कस्टर्ड पाउडर। जो हमने ठंडा दूध कटोरी में निकाल के रखा था उसमें हम डालेंगे half teaspoon custard powder. आप कस्टर्ड की जगह पर कॉर्नफ्लोर का यूज़ भी कर सकते हैं। इससे पहले हम दूध में अच्छे से घोल लेंगे, उसके बाद इसे हम उबलते हुए दूध में डाल देंगे। कस्टर्ड डालने के बाद दूध हमारा तले में चिपकता है। इसे हम लगातार चलाते हुए लगभग पाँच से सात मिनट के लिए दूध को और उबालेंगे। देखिए, कस्टर्ड डालने के बाद भी लगभग पाँच से सात मिनट मैंने दूध को उबाला है। हमारे बादाम मिल्क शेक की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। ये थोड़ा थिक हो चुका है। गैस को बंद कर देंगे और हम मिल्क शेक को अच्छे से रूम टेम्परेचर पर पहले ठंडा होने देंगे। बादाम मिल्क शेक हमारा जल्दी ठंडा हो जाए इसके लिए मैंने एक थाली में पानी लिया। इसमें हम मिल्क शेक के बर्तन को रख देंगे और इसे हम लगातार इस प्रकार से चलाते रहेंगे जिससे इसमें ऊपर मलाई न जमे और एकदम हमारा स्मूथ सा मिल्क शेक बनकर तैयार हो।
देखिए बादाम मिल्क शेक हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। रूम टेम्परेचर पर आने के बाद इसे मैंने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। हमारा जो बादाम मिल्क शेक है वो अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं। आप चम्मच पर देखेंगे इस तरीके से चम्मच हमारी शेक से कोड हो रही है। इतना हमें गाढ़ा मिल्क शेक चाहिए।
बादाम मिल्क शेक को हम सर्व करते हैं, ग्लास में डालेंगे। ऊपर से इसमें हम डालेंगे कटी हुई बादाम। तो इस प्रकार से हमारा ठंडा ठंडा क्रीमी क्रीमी बादाम मिल्क शेक बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। Thank you.